तो राम राम भाइयों, स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। तो कैसे आप लोग? सभी बढ़िया होंगे। वैसे एक डेढ़ महीना हो गया मैंने अभी तक कोई वीडियो नहीं डाली मेरे यूट्यूब चैनल पर, तो सोचा आज आपको अपडेट दे देते हैं। तो मैं दिखाता हूँ अपने खेत पे भी क्या चल रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि अपने आलू का खेत है ये। तो अपन ने इस खेत में लगाए थे सुपर सिक्स, जो सुपर सिक्स वैरायटी है आलू की, वो लगाई थी इसमें। तो अभी अपन ने इसके जो पत्ते वगैरह हैं, जो भी आलू के पत्ते रहते हैं, वो अपन ने मज़दूर से कटवा दिए अभी। और हैंड टू हैंड जितना भी जो कचरा था उसका, वो हैंड टू हैंड फिकवा दिया बाहर। तो ये आप देख सकते हैं कि पूरे खेत के जो पत्ते हैं वो कट चुके हैं। और ये पत्ते काटने की भी दो प्रोसेस रहती है। एक तो वो रोटावेटर जो आता है उससे काटते हैं बहुत सारे, अपन ने तो मज़दूर से कटवाया और हैंड टू हैंड बाहर फेंक दिया ताकि अपने खेत में ज़्यादा मच्छर वगैरह ना हो, क्योंकि अगर पत्ते पड़े रहते तो खेत में मच्छर ही मच्छर हो जाते, अपना ही नुकसान था उसमें। तो अपन ने हैंड टू हैंड बाहर फेंकवा दिए। और भाइयों अपन ने ही आलू लगाए थे चौदह अक्टूबर को और आज तारीख हो चुकी है पच्चीस दिसंबर, तो लगभग सत्तर से इकहत्तर दिन हो गए हैं इसमें। तो आज तो इनको सारे पत्ते वगैरह इनके कटवा दिए। अब कल वापस आएंगे मज़दूर, कल या परसों में, तो अपन ये आलू सब बाहर निकाल लेंगे। और जैसे ही फिर ये आलू का काम निपट जाएगा उसके बाद अपने को इस खेत में लगाना है प्याज। तो ये आप प्याज का रोप भी देख सकते हैं कि इतना प्याज का रोप भी लगाया है अपन ने। तो ये लगभग छः बीघा के आलू हैं और बाकी की जो जगह इसमें बची थी उसमें अपन ने प्याज का रोप लगा दिया। तो ये आप प्याज का रोप भी देख सकते हो। ये जब तक खेत तैयार होगा तब तक ये भी कंप्लीट हो जाएगा पूरा। ये पूरा उधर तक लगा हुआ है, क्योंकि अभी अपने को खेत तैयार करने में भी छः सात दिन लगेंगे, क्योंकि एक दो दिन आलू निकालने के, फिर इसको पूरा तैयार करेंगे तो छः सात दिन तो वैसे में निकल जाएंगे। तब तक अपना रोप भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें लगाएंगे फिर पूरे खेत में प्याज। और अपना सुपर सिक्स लगाने का भी रीज़न यही था कि ताकि अपनी जल्दी वाली वैरायटी रहे आलू की और अपन जल्दी से जल्दी आलू निकाल के प्याज लगा सके। तो ऐसी कुछ कंडीशन है अभी। कल मैं और वीडियो डालूंगा जिसमें अपन आलू निकालेंगे। और मैं आपको भी ये जो कण है इसको पास से दिखाता हूँ कि कितना बड़ा हो चुका है। तो ये आप देख सकते हैं कि अभी इतना कुछ बड़ा हो गया है ये।
बाकी अभी टाइम है अभी और, तो आठ दस दिन में और अच्छा हो जाएगा ये। उसके बाद अपन इसमें लगा देंगे। इतना अपन खेत तो तैयार करें, खेत तैयार वैयार करेंगे, इतने ये भी बड़ा हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत और दिन के इसमें लेट रहा तो अपन थोड़े दिन और रुक जाएंगे, जनवरी में फिर लगाएंगे अपन इसमें प्याज। ये काटा था ऊपर के जो पत्ते, ये लगभग इसमें आठ ट्राली माल भरा गया, मतलब आठ ट्राली इसमें भरा गई। तो आठ आठों ट्राली अपन ने भर भर के मजदूर से भरवा के फेंक दी। अब कल इसको निकालेंगे अपन मेसी से, क्योंकि अपना जो पावर टेक है वो इसमें चल नहीं सकता, क्योंकि ये जो इसमें जो टायर चलेंगे, एक ये वाले में और एक ये वाले में, तो पावर टेक की जो फ्रंट वाले टायर की जो दूरी है वो ज़्यादा है, चार फीट से ज़्यादा है। इसमें चार फीट चाहिए। अगर यहाँ पे टायर और यहाँ पे टायर चलेगा तो उसकी चार फीट दूरी चाहिए, तो चार फीट दूरी में परफेक्ट चलता है ट्रैक्टर। अगर अपन पावर टेक चलाते हैं और उसमें अगर पतले टायर लगा के भी चलाते हैं तो भी अपना जो टायर है वो यहाँ तक चलेगा ऊपर, इसके अंदर नहीं चलेगा, क्योंकि इसमें पतला ट्रैक्टर चाहिए। तो अपन में से दस पैंतीस से निकालेंगे कल इसको। तो कल की वीडियो भी आप ज़रूर देखना। फिर मिलते हैं अपन कल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वैसे भी मैंने बहुत दिन बाद वीडियो डाली है, तो चैनल पे सपोर्ट ज़रूर दिखाओ, ताकि मुझे वीडियो डालने में वो रहे कि हाँ चलो मुझे सपोर्ट मिल रहा है तो मैं वीडियो भी डालूँ, ताकि हिम्मत रहे थोड़ी। तो आप सब मेरे को सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो, कमेंट करो। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।